तो हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं हूँ आपका दोस्त ज़बीउल्लाह सिद्दीकी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल MAHARAJGANJ material। तो आज का ये हमारा दसवां भाग है Saudi Arabia driving licence computer test 2023-24 का जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर है उसको इस वीडियो में मैं शामिल किया हूँ। इससे पहले का जो भाग मैंने बनाया था उसमें मैं बता दिया था, आगे का जो मैं पार्ट लाऊंगा उसमें करंट अफेयर के क्वेश्चन में डालूंगा जो काफ़ी एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। हर बंदा अगर दो से तीन टेस्ट देता है तो उसको दस क्वेश्चन ईजिली करंट अफेयर के मिल जाएंगे। इसीलिए मैं इसमें चिल्ड्रेन का जो भी क्वेश्चन एंड आंसर है उसको इसमें शामिल किया हूँ ताकि आपको एग्ज़ाम देने में कोई कठिनाई ना हो और आप इजीली उस क्वेश्चन को कर जाएंगे। बाकी का भाग आपने अभी नहीं देखा है तो हमारे वीडियो सेक्शन में जाकर आप वहां से देख सकते हैं, तभी आपको सारे पार्ट समझ में आएंगे। पार्ट वाइज इसलिए मैं बनाया हूँ, काफ़ी आप बोर ना हो, आपको ईजिली क्वेश्चन तैयार करने में आसानी हो। इसीलिए मैं ये जो पार्ट बनाया हूँ सारे पार्ट हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का मिक्स करके बनाया हूँ। जिन भाई का हिंदी कमज़ोर है वो अपना इंग्लिश में ट्रांसलेट करके क्वेश्चन कर सकते हैं बीच-बीच में, और जिन भाई का इंग्लिश कमज़ोर है हिंदी में ट्रांसलेट करके अपना क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, the driver licence will be suspended or stopped temporarily for a particular period when a point record reach. मतलब एक ड्राइवर का licence कितना पॉइंट पार करने पर उसका licence रद्द कर दिया जाता है। तो आपको पता है कोई भी उल्लंघन करने पे आपको कुछ पॉइंट और फाइन देना पड़ता है। तो अगर आपका 24 पॉइंट एक साल के अंदर पूरा हो जाता है तो आपका licence रद्द कर दिया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, a driver approaches the intersection of a railway vehicle when overtaking the front car is prohibited. मतलब एक ड्राइवर को रेलवे गेट से कितना मीटर पहले ओवरटेकिंग करना मना है? 30 मीटर पहले। इसका आंसर है अगर आपको आगे रेलवे क्रॉसिंग दिखाई दे रहा है उसके 30 मीटर अंदर तक आप किसी को भी ओवरटेक नहीं कर सकते हैं, नहीं तो आपका वहाँ पे फाइन आ जाएगा, आपको पेनाल्टी देना पड़ेगा। फिर अगला है, who has the priority of overtaking. Overtake करने का प्राथमिकता किसका है? इसका आंसर है one who drives in the left lane. मतलब आप बाएं लेन में चल रहे हैं तो आपको ओवरटेक करने की प्राथमिकता है, आप दाएं लेन से ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, what forces push the vehicle away from the curve. यानी कौन सी ताकतें वाहन को वक्र से दूर धकेलती हैं। मतलब इसका है अपकेंद्रीय बल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इसका आंसर ये है। ये हमारा जो क्वेश्चन है, ये जो आज वाला डाला हूँ, ये हमारे एग्ज़ाम में पूछा गया था जब मैं कंप्यूटर टेस्ट दिया था ड्राइविंग लाइसेंस के लिए। अगला है how many point for driving under alcohol और ड्रग इन्फ्लुएंस, मतलब शराब या ड्रग्स की हालत में ड्राइविंग करना कितना पॉइंट और कितना फाइन आपका देना पड़ता है। तो इसका आंसर है चौबीस पॉइंट प्लस, देखिए सॉरी ये गलती हो गया, एक हज़ार रियाल नहीं है, ये दस हज़ार रियाल है, सॉरी। तो आप इसको दस हज़ार रियाल समझिएगा, ये एक हज़ार नहीं है, चौबीस पॉइंट प्लस दस हज़ार रियाल। अगर आप ड्रग्स या भी शराब के नशे में गाड़ी चलाते हैं तो आपका लाइसेंस रद्द कर दिया जाता है। फिर अगला है how many point for driving a vehicle in the opposite direction, उल्टी दिशा में गाड़ी चलाने पर कितना फाइन आता है। तो इसका आंसर है बारह पॉइंट प्लस तीन हज़ार रियाल का आपका फ़ाइन आता है। ये आपका अगर क्वेश्चन में अगर पॉइंट देता है, अगर पॉइंट के अलावा अगर अगला अगला का बी देता है पॉइंट प्लस फाइन, तो पॉइंट प्लस फाइन आपको मारना है, पॉइंट केवल नहीं मारना है। फिर अगला है how many fine for not stopping a vehicle at a stop sign, stop sign पर गाड़ी ना रोकना कितना पॉइंट है, छः पॉइंट प्लस तीन हज़ार रियाल फाइन। जैसा कि मैं आपको बताया, अगर आपको ऑप्शन में केवल पॉइंट दिया है, फिर अगला ऑप्शन में आपको पॉइंट प्लस फाइन दोनों दिया है, तो आपको पॉइंट प्लस फाइन दोनों मारना है, आपको पॉइंट केवल नहीं मारना है। फिर अगला है how many point for stopping over rail roads, railway gate पे गाड़ी खड़ा करना कितना पॉइंट है। पॉइंट इससे पहले मैं बता चुका हूँ इसमें, इसलिए मैं फ़ाइन इंक्लूड कर दिया हूँ, काफ़ी आपको एग्ज़ाम देने में कोई परेशानी ना हो। इसका आंसर है छः पॉइंट प्लस एक हज़ार रियाल का फ़ाइन अगर आप रेलवे गेट पे अपनी गाड़ी खड़ी करते हैं तो। इससे पहले जो मैंने बताया था उसमें केवल पॉइंट मैं आपको बताया था। फिर अगला है to avoid disturbing other driver with your vehicle light you should, मतलब आपके वाहन की रोशनी से अन्य ड्राइवर को परेशानी होती है तो उससे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए। आंसर है यूज लो लाइट, यानी अपनी लाइट को धीमा करें। आपको थोड़ा सा अपना जो हेडलाइट होता है उसकी जो लाइट होती है आपको डाउन कर देना है, जिससे अगले बंदे को कोई परेशानी ना हो और अपना जो व्हीकल है वो आसानी से आपको ओवरटेक कर जाए। फिर अगला है the penalty of those who cause for share to cause a traffic accident under the effect of drugs is, उन लोगों के लिए दंड है जो नशीली दवाएँ और ड्रग्स के तहत यातायात दुर्घटना के कारण बनते हैं, तो उनका जो है लाइसेंस, इसका आंसर है सस्पेंडेड ऑफ लाइसेंस, लाइसेंस को निलंबित करने का अधिकार है।
वहाँ पे अगर आपको ये पता है, मान लीजिए आप सुरता हैं, आपको पता है कि ये जो अगला एक्सीडेंट किया है, ये ट्रैफिक जब उल्लंघन किया है ड्रग्स की हालत में, तो आपका वो लाइसेंस रद्द कर सकता है। फिर अगला है, in the case of vehicle sliding the driver should push the brake as first action. वाहन फिसलने की स्थिति में चालक को सबसे पहले ब्रेक लगाना चाहिए। ये गलत है इसका आंसर। आपको वहाँ पे दिया रहेगा ट्रू, वहाँ पे दिया गया दिया रहेगा रॉन्ग, और भी ऑप्शन आपको दिया रहेगा ए बी दोनों, आ, उसके बाद कोई और ऑप्शन दिया रहेगा, तो इसका आंसर होता है गलत, आपको सही नहीं करना है, ब्रेक नहीं मारना चाहिए। फिर अगला है, when you see camels crossing the road you should. जब आप ऊँटों को रोड पार करते देखें तो आपको क्या करना चाहिए। इसका आंसर है slow down vehicle speed and wait camel cross. मतलब आपको अपनी गाड़ी धीमी कर लेनी है जब तक कि ऊँट आपका रोड क्रॉस ना कर जाए, आपको आगे नहीं बढ़ानी है, नहीं तो आपके ऊपर खतरा आ सकता है। फिर अगला है, if a medicine is taken for headache, nasal congestion, influenza, it will be affected. यदि सिरदर्द, नाक बंद, इन्फ्लुएंजा के लिए कोई दवा ली जाती है तो यह प्रभाव डालेगी। ड्राइवर फोकस एंड स्किल, आपके ड्राइवर की जो स्किल है, क्षमता है, और आपका जो ध्यान केंद्रित करने वाला जो आपके अंदर होता है कि हम गाड़ी चला रहे हैं, आपको क्या क्या सावधानियाँ रखनी है, तो आप अगर ये दवा लेते हैं तो आप भूल जाएंगे, आपके साथ दुर्घटना हो सकती है। फिर अगला है, what to do when the steering wheels break down, यानी जब स्टीयरिंग व्हील ख़राब हो जाए तो क्या करें। आंसर इसका है, hold the steering wheel with both and hard. मतलब आपको ज़ोर से आपको जो स्टीयरिंग होती है आपको उसको पकड़ना है दोनों हाथ से और स्टीयरिंग को सीधा रखना है। मान लीजिए आपकी स्टीयरिंग ख़राब हो गई है तो अगर आप उसको ढीला पकड़ेंगे तो आपकी गाड़ी इधर उधर मुड़ सकती है, इसलिए उसको होल्ड रखना है और दोनों हाथ से तेज़ के पकड़ के रखना है। फिर अगला है, how many children each year below the age of sixteen involve in the in car crash each year. मतलब कितने सोलह साल के बच्चे हैं जो हर साल कार एक्सीडेंट में मारे जाते हैं। इसका आंसर है पाँच हज़ार। हर साल पाँच हज़ार दुनिया में बच्चे मारे जाते हैं। सोलह साल के बच्चे अधिकतर कार एक्सीडेंट में सबसे ज़्यादा मारे जाते हैं, क्योंकि ये रोड पार करने में थोड़ी जल्दबाजी दिखाते हैं, इसलिए इनके ऊपर घटना ज़्यादा होती है। फिर अगला है, children in which of the following age group should be placed in a rear facing car seat. कितने साल तक के बच्चों को पीछे कार वाली सीट पर बैठाना चाहिए? जीरो से एक साल। इन लोगों को जो जीरो से एक साल के बच्चे होते हैं इनको आगे वाली सीट पे नहीं बैठाना चाहिए, काफ़ी खतरा हो सकता है। तो ये जो चिल्ड्रन वाले क्वेश्चन है ये हमारे में पाँच से छः क्वेश्चन दिए गए थे। इससे इससे जो पहले पार्ट बना था उसमें एक क्वेश्चन मैं शामिल किया था। फिर अगला है, you should always seat your child in front of an airbag as that will save him her an event of a crash. क्या आपको अपने बच्चों को एयरबैग के सामने बैठाना चाहिए? तो इसका आंसर है नहीं, आपको छोटे बच्चों को एयरबैग के सामने नहीं बैठाना चाहिए क्योंकि उनकी हाइट कम होती है। फिर अगला है who needs to sit a booster seat when travelling in the car to make the seat belt fit correctly. Car में यात्रा करते समय सीट बेल्ट को सही ढंग से पहनने के लिए बूस्टर सीट पर किसे बैठाना चाहिए? ग्यारह साल से कम बच्चों को। जो कई कारों में बूस्टर सीट होती है, आप देखे होंगे, थोड़ा सा उसकी जो सीट होती है ऊंचाई होती है, जो इस समय नई कार आ रही है उसमें ये रह रहा है सीट। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है। तो ग्यारह साल से कम बच्चे को उस वाली सीट पे बैठाना चाहिए। ये नहीं कि आपकी उम्र बीस साल है, पच्चीस साल है, तीस साल है तो आप उस पर बैठ जाएं, आपका सिर ऊपर टकरा टकरा सकता है। फिर अगला है which age group are most likely to get knocked down by a car. किस उम्र तक के बच्चों को कार से टकराने से अधिक मौत होती है? यानी जो साल का जो आंकड़ा होता है, जो उसमें एक्सीडेंट होता है, उसका जो एज ग्रुप निकाला जाता है, उसमें नौ से चौदह साल के बच्चों का जो क्राइटेरिया है, जो गिनती होती है, वो ज़्यादा होती है नौ से चौदह साल की। फिर अगला है when you see injured person in a car. जब आप किसी कार में घायल व्यक्तियों को देखते हैं तो क्या करें, आपको क्या सलाह दी जाती है? तो इसका आंसर है do not remove them unless the car is burning. मतलब कार अगर जल रही है, उसमें से धुआं निकल रहा है, जब तक कि धुआं शांत ना हो जाए, जलना कम ना हो जाए, तब तक आपको उस व्यक्ति को बाहर निकालने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि उसके साथ साथ आपका भी नुकसान हो सकता है, आपकी बॉडी में भी जो जलाव है वो लग सकता है। फिर अगला है when you see student getting off on as school bus it is advisable. मतलब जब आप छात्रों को स्कूल बस से उतरते चढ़ते देखें तो यह सलाह दी जाती है। इसका आंसर है to stop till the school bus proceed. ये क्वेश्चन मेरे से पूछा भी गया था। तो आपको क्या करना है, अपना जो स्पीड है कम कर देना है और गाड़ी के पीछे, बस के पीछे आपको गाड़ी स्टॉप कर देनी है जब तक कि बच्चा उतर ना जाए और अपने घर में चला जाना जाए, बस आगे ना बढ़ जाए। तो इसका आंसर यही है। तो आशा करता हूँ आज के द्वारा हमारे दी गई जो जानकारी है वो आपको अच्छी लगी होगी। जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने उनको बता दिया है। जो भी क्वेश्चन मुझसे पूछा गया था एग्जाम में, दो तीन क्वेश्चन इसमें से पूछा गया था, मैंने आपको बता दिया है। तो इस तरह से आप अपना तैयारी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat. Please like and subscribe my channel.